ना इडले ना ढोकला सिर्फ और सिर्फ दो से तीन चीजों से आज हम बनाएंगे टेस्टी सुपर सॉफ्ट जालिदार थ्रे इन वन सुपर टेस्टी नास्ता बच्चों के लंच बॉक्स हो या टिफिन के लिए कुछ न कुछ हमें सोचना ही पड़ता है कि रोज रोज ऐसा क्या खास बनाएं कि जट से बन भी जाए और कम तेल का भी हो और खाने में बहुत ही लाजवाब हो तो आज मैं आप लोगों के लिए ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसमें आपको तीन-तीन स्वाद आने वाले हैं जिसके बाद इडली, ढोकला, वड़ा सब छोड़ देंगे इसे ही बनवाएंगे तो चलिए इस आसान सी जटपट सी ना के बराबर तेल वाली रेसिपी को स्टार्ट करें कि कैसे बनाएंगे और वो भी बहुत ही हेल्दी तो इस सुपर टेस्टी जालिदार नास्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कप पोहा आप इसके लिए कोई भी पोहे का इस्तेमाल कर सकते हैं मोटी चाहे पतली कोई भी पोहे का तो सबसे पहले हमें पोहे को वाश कर लेना है तो मैंने एक बड़ा बावल लिया है बावल के उपर इस तरह से मैंने छन्नी रखाया है छन्नी के उपर हम पानी डाल कर पोहे को अच्छे से वाश कर लेते हैं तो यहाँ पर इस तरह से दो से तीन पानी से धोईंगे ना तो य इसे धोल कर हमें 15 मिनट के लिए रख देना है 15 मिनट के बाद देखिए पोहे जो है वो सोख हो गई है फूल गई है अच्छे से तो इसे अब हम छननी से हटा लेते हैं और इस पोहे को अब हम डाल लेंगे एक मिक्सी के जार में तो मैंने सभी पोहे को बड़े वाले मिक्सर जार में मैंने ट्रांसफर कर लिया है और पोहे के साथ साथ बाइंडिंग के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप सूजी रवा और सूजी भी आप बारिक चाहे मोटी कोई भी सूजी का आप इस्तेमाल इस स्टेज़ पर कर सकते हैं और यहाँ पर मैंने तीन चौथाई लिया है दो हरी मिर्च मैंने लिया है तीक है आप अपने स्वाद के अनसार ले सकते हैं और इसमें एक इंच अध्रक का टुकडा लेंगे इन सभी को हमें फाइन ग्राइंड कर लेना है तो आप देख सकते हैं जो हमारा पोहे और सूजी का जो मिक्षर है वो बनकर तैयार है क्राइंड होके तो इसे अब हम दो पार्ट में डिवाइड करके निकाल लेते हैं दो इक्वल पार्ट में तो मैंने सभी को दो इक्वल पार्ट में इस बैटर को डिवाइड कर लिया है और इसमें से एक पार्ट हम लेंगे एक पार्ट में हम थूड़ा सा नमक डाल लेंग और इसे हम आधा पाउच इसमें डाल लेंगे आधा हम बागी रख देते हैं तो मैंने इसमें हाफ पाउच इस्तेमाल किया है और इसके उपर एक्टिवेट करने के लिए एक छोटा चम्मच मैंने पानी डाला है बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि जो इनो एका प्लेत solchen आपट करना है और समय में एक कर दिसे और IT को शुष कें सुरू हो गया है तो इसकी उपर मैं जाली डाल दे रही हूं और इसे धक देते हैं धक कर साथ से आठ मिनट तक हम इसे पका लेंगे जब तक यह स्टीम हो रहा है तो चलिए आगे का प्रोसेस स्टार्ट करें तो यहां पर फीलिंग के लिए मैंने यहां पर इस्तेमाल किया है आलू तो मैंने चार उबले हुए आलू लिये है और इसे आप कदूकस कर लिजिए चाहे हाथों से मैश कर लिजिए और इस आलू में हम डाल लेंगे ठोडा सा नमक तो मैंने आधा छोटा चमच नमक के इस्तमाल किया है एक चोथा ही चमच मैंने काला नमक के इस्तमाल किया है आधा छोटी चमच जीरा पाउडर एक चमच मैंने कस्वीरी लालमिश पाउडर के इस्तमाल किया है आधा छोटा चमच गरम मसाला पाउडर और साथ में हल्दी पाउडर डालेंगे तो थोड़ा सा मैंने हल्दी पाउडर डाला है आदा छोटा चम्मच के करीब और एक चम्मच मैंने यहाँ पर चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल किया है और थोड़ा सा मैंने धनिया पत्ता लिया है बस इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है तो आप यहाँ पर चम्मच की साहता से चाहे मेरी तरह आप हाथों का इस्तेमाल करके इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए तो यह देखिए हमारा जो मिक्षर है वो बनकर तयार है आलू की फीलिंग और यहाँ पर जो हमने स्टीम करने के लिए रखा था वो भी अच्छे से स्टीम हो गया है बस हम चेक कर लेते हैं तो मैंने साथ से 8 मिनट के बाद इसे चेक करके देखा है तो आप देख सकते हैं चम्मच में कुछ भी लगकर नहीं आ रहा है इसका मतलब यह अच्छे से स्टीम हो गया है तो बस इसे हम निकाल कर ठंडा कर लेते हैं तो मैंने ठंडा करने के बाद हम यहाँ पर लगा लेंगे हरी वाली चटनी जो हमने स्टीम किया है उसके उपर अगर आपको हरी चटनी की रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा मैं वो भी सेर कर दूँगी और इसके उपर जो हमने आलू की फीलिंग बनाई है उसे हम स्प्रेड कर लेंगे उसे हम फैला लेंगे चारो तरफ एक बराबर हम एकवली इसे फैला लेते हैं आलू की फीलिंग तो यहाँ पर आलू की फीलिंग भी हमने अच्छ बैटर बचा के रखा था ना उसी आधे बैटर को हम ले लेंगे आधे बैटर में हम नमक और इसमें जैसे हमने पहले डाला था इनो तो इनो में हमने पहले हाफ पाउच डाला था हाफ पाउच हमने बचा के रखा था तो हाफ पाउच इसे स्टेज पर हम डाल लेंगे और इस वो अच्छे से fluffy हो गया है तो बस इस बैटर को हम डाल लेंगे जो हमने पहले steam किया था और जो हम जिस पर आलो की feeling तेयार किये हैं उसके ऊपर हम इस सारे बैटर को डाल लेंगे पोहे के बैटर को पोहे सुझी को और इसे हम अच्छे से spread कर लेते हैं इसके ऊपर और अच्छ से हमारा यह mixture फैल सके तो यह अच्छे से फैल गया है तो इसे मैं ले जाकर रख देती हूं preheated कड़ाई में तो कड़ाई को मैंने पहले से ही गरम कर लिया था और छे से साथ मिनट इसे हम धक कर पका लेंगे इसे साथ मिनट स्टीम करने के बाद आप देख सकते हैं मैं एक गुसा कर देख रही हूं कितने अच्छे से यह पकर तयार हुआ है इसमें कोई बाहर चिपकर नहीं आ रही है और आप लोग सोच रहोंगे कि पहले स्टीम कर लिया उसके बाद नीचे की लेयरिंग तो खराब नहीं हो जाएगी नहीं फ्रेंस बिल्कुल नीचे की लेयरिं पर मेरे बच्चों को बरदास नहीं हो रहा था वो लोग खाने के लिए परिसान थे तो मैंने थोड़ा गरम में ही इसे कट किया है अगर आप चाहे तो ठंडा करके कट कीजिएगा ठंडा करके कट कीजिएगा तो आपका जो यह नास्ते का पीस निकल कर आएगा ना बहुत डाला है आप देख सकते हैं फ्रेंट्स बहुत जादा हमने ओइल का इस्तेमाल नहीं किया है और ओैल को मैंने फैला लिया है और यह ध्युत हमारा नास्ते का पीस है ना उसे हम डाल लेंगे और दौनों साइड से हमें इसे गूल्डेन कलर लाना है दौनों साइड इसे खा सकते हैं पर हलका सा इसे इस तरह से फ्राई कर लेंगे ना तो इसका तेस्ट दोगना हो जाता है बहुत ही ज़्यादा स्वाधिष्ट यह लगता है तो मैंने सभी को सेक लिया है दोनों साइड से और इसे अब हम पैन से बाहर निकाल लेते हैं और जो हमारा दूसरा और ब इसे इसको सेक लिया है और यह हमारा नास्ता बनकर तैयार है इसे आप किसी भी सौस के साथ किसी चटनी के साथ चाहे आप ऐसे भी इसे खा सकते हैं बहुत ही लाजवाब यह लगता है आपको इसमे त्री इन वन स्वाध आयेगा नाइड आपको इसमें थोड़ा इडली का थोड़ा धोकला का स्वाद आएगा और थोड़ा वड़ा का स्वाद आएगा पर खाने में बहुत ही लाजवाब और बहुत ही स्पॉंजी जालिदार हमारा ये नास्ता बनकर तयार है आप इसे चटनी के साथ सौस के साथ इंजोई कीजिए चाहे आप इसे बच्चों के तो प्लीज एक लाइक जरूर कर दीजेगा चैनल पर अगर नहीं है तो सब्सक्राइब भी कर लिजेगा साथ में बैल आइकन बे प्रेस कर लिजेगा ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल सके बाई बाई फ्रेंड्स